IVTV पर हमने एक खबर चलाई थी कि Chirag Paswan उप मुख्यमंत्री बन रहे हैं, लेकिन उप मुख्यमंत्री क्यों नहीं बने, इसके पीछे क्या कारण है, कहां रुकावट पैदा हुई या फिर उन्हें ऑफर ही नहीं दिया गया था, इन सब बातों का खुलासा हमारे सहयोगी आशुतोष मिश्रा कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल पाठक जी, बिल्कुल हम लोगों ने जो खबर चलाई थी वो सूत्रों के हवाले से चलाई थी और अब उस बात की पुष्टि भी करीब करीब हो गई है। Chirag Paswan से जब इस बारे में सवाल पूछा गया है कि क्या आपको डिप्टी सीएम पद का ऑफर आया था, उन्होंने मुस्कुरा करके इस सवाल को टाल दिया है। उन्होंने साफ साफ कहा है कि हमारे लिए पद महत्वपूर्ण नहीं है, हमारे लिए विजन महत्वपूर्ण है, बिहार का विकास महत्वपूर्ण है, बिहार का हित महत्वपूर्ण है, हमारे लिए किसी की अदावत महत्वपूर्ण नहीं है कि हमारी व्यक्तिगत लड़ाई किसी से नहीं है। कुल मिलाकर के हम लोग इस निष्कर्ष पे पहुंच सकते हैं कि Chirag Paswan को BJP ने 200% ऑफर दिया था डिप्टी सीएम पद का, लेकिन Chirag Paswan ने इस ऑफर को ठुकरा दिया। क्यों ठुकराया, इसके पीछे की बात भी समझिए। इसलिए ठुकराया उन्होंने कि Chirag Paswan नहीं चाहते थे कि nitish kumar के अंदर में वो काम करे, nitish kumar के अंदर में वो काम करे। Chirag Paswan का जो ग्रीवांसेस है वो ये चाहते थे कि उनको लोकसभा में जितनी सीटें कमिटमेंट की गई है उतनी सीटें मिले, लेकिन बीजेपी की तरफ से गोल मटोल जवाब दिया जा रहा था। बीजेपी परिस्थिति का हवाला देते हुए, लोकसभा चुनाव का हवाला देते हुए, लोकसभा चुनाव में मोदी को फिर से रिपीट करने के लिए, हैट्रिक बनाने के लिए हवाला दे रही थी और गोल मटोल जवाब दे करके Chirag Paswan को अपने साथ में लेना चाह रही थी, लेकिन Chirag Paswan इसके लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थे। और जब जेपी नड्डा और अमित शाह से उनकी मीटिंग भी हुई थी तब भी उन्होंने अपनी चिंताएं, अपनी शंकाएं उनके सामने में रखी थी। तब भी उनको एक कहा गया था कि आपको सम्मानजनक सीटें मिलेगी, आप घबराइए मत। लेकिन सम्मानजनक सीटें कितनी? Chirag Paswan का क्लेम है कि 6+1, 6+1 मीन्स लोजपा एकीकृत जब थी 2019 में, तब 6 लोकसभा की सीटें मिली थी और 1 राज्यसभा की सीटें। Chirag Paswan उतनी ही चाह रहे हैं और उसके आसपास बीजेपी ने कमिटमेंट भी किया है था, इनफैक्ट कह सकते हैं। लेकिन राजनीति बदल गई है, परिस्थिति बदल गई है। वैसे में Chirag Paswan को लगता है कि अब जो बीजेपी ने कहा है वो पॉसिबल नहीं है और बीजेपी ये कह रही है कि nitish kumar आ गए हैं तो हम लोग जो 39 सीट जीते हैं तो वो 40 भी हो सकती है, 39 तो जीतेंगे ही जीतेंगे। ऐसे में सबको थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। तो इसी कॉम्प्रोमाइज करने के लिए Chirag Paswan तैयार नहीं है। और तैयार क्यों हो, वो तो अनकंफर्टेबल फील करते ही रहे हैं हमेशा से nitish kumar के सामने में। हालांकि जो बॉडी लैंग्वेज था आज, आपने देखा होगा कि राजभवन में जैसे ही nitish kumar की एंट्री हुई, वैसे ही chirag paswan की नजरें जब मिली उनके सामने में, तो chirag paswan एक बतौर एक शिष्टाचार के नाते एक कर्टसी निभाते हुए उन्होंने एक बड़ों का रिगार्ड करते हुए उन्होंने पैर छू करके आशीर्वाद लिया। nitish kumar ने भी मुस्कुराकर उनका अभिवादन किया और उनसे कुछ बातें भी की। लेकिन ये तमाम चीजें अलग है और वो बातें अलग है। chirag paswan की आज भी ये चिंता है, उनको आज भी ये लग रहा है कि शायद जो BJP कह रही है वो सिर्फ कह रही है, वो अंजाम तक नहीं पहुंच सकती है, चूंकि प्रैक्टिकली ऐसा संभव नहीं है। चूंकि nitish kumar 17 सीटों पर चुनाव लड़े थे पिछली बार, 16 सीटें जीती थी खुद BJP, 17 सांसद है BJP के, 6 सांसद पिछली बार लोजपा के थे। तो ऐसे में कैसे मुमकिन है, चूंकि अब उपेंद्र कुशवाहा मांझी भी आ चुके हैं, पशुपति पारस भी आ चुके हैं। पशुपति पारस का क्लेम है कि हमारे पास जितने सांसद हैं, 5 सांसद है, सिटिंग गेटिंग गो का फॉर्मूला लागू होना चाहिए। और यही वजह है कि chirag paswan को जब वो एक तरीके से रिजिड हो गए, उन्होंने कहा कि नहीं, आप मुझे ये क्लियर कीजिए कि आप मुझे कितनी सीटें दे रहे हैं और कौन कौन सी सीटें दे रहे हैं। तो जब अमित शाह और जेपी नड्डा की तरफ से गोल मटोल जवाब आया, तब वो एक तरीके से नाराज होकर के वहां से निकल गए। तब ये बातें सामने आई, तब ये BJP की तरफ से ऑफर किया गया कि आप तब नहीं हो तो आप सीएम, deputy CM का पद ले लीजिए, हमारे पास 2 डिप्टी सीएम का पोस्ट है, उसमें से एक पद आप ले लीजिए। लेकिन और उसके पीछे भी रीजन था BJP का कि दलित वोट बैंक को भुनाना था। लेकिन chirag paswan ने समझा कि उनके कंधे पर बंदूक चलाया जा रहा है। chirag paswan ने इसके लिए भी हामी नहीं भरी। chirag paswan ने साफ साफ कह दिया कि नहीं, मुझे पहले क्लैरिटी चाहिए, मुझे कितनी सीटें मिल रही है वो बताइए आप। इसीलिए chirag paswan ने उस ऑफर को सिरे से ठुकरा दिया। और यही बात है कि उसके बाद फिर एनडीए की बैठक हुई और BJP की बैठक हुई और उसमें सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा को, दोनों को नेता और उपनेता चुना गया और तब जाकर के दोनों के नाम पर सहमति हुई। लेकिन अगर chirag paswan तैयार हो जाते तो सम्राट चौधरी के बाद अगर कोई दूसरा डिप्टी सीएम बनता तो वो दलित समाज से chirag paswan बनते। लेकिन chirag paswan ने इसके लिए सिरे से इस प्रस्ताव को खारिज कर दिया, इनकार कर दिया। पाठक जी,
अब तो ऐसा लगता है कि अभी भी chirag paswan का डील फाइनल नहीं है।
बिल्कुल फाइनल नहीं है। और chirag paswan ने तो ये तक कह दिया इशारों इशारों में, या उनके पार्टी के सूत्रों के हवाले से जो जानकारी आ रही है कि अगर डील फाइनल नहीं होती है तो वो बिहार की 40 में से 23 लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ेंगे और इसके लिए उन्होंने कमर कस ली है। और आपने देखा भी होगा कि जब भी वो किसी भी कार्यक्रम में जाते रहे बिहार के किसी भी कोने में, तो चाहे वो nitish kumar हो, चाहे BJP के बड़े बड़े नेता हो, उससे ज्यादा उनकी सभाओं में भीड़ उमड़ती है। इससे लोकप्रियता का अंदाजा लगाया जा सकता है कि chirag paswan आज की तारीख में कितने पॉपुलर लीडर के तौर पर उभर कर सामने आ रहे हैं बिहार में। तो BJP को भी ये अंदाजा है, बखूबी अंदाजा है, इसलिए BJP किसी भी कीमत पर chirag paswan को नहीं खोना चाहती है। और यही वजह है कि आज की तारीख में chirag paswan के पास एक भी विधायक नहीं है, फिर भी chirag paswan को उन्होंने ऑफर किया कि आप deputy CM बन जाइए। तो ये बड़ी बात है। मतलब डील सील करने के लिए, डील को सील करने के लिए BJP की तरफ से कोशिश की जा रही है, लेकिन chirag paswan एक तरीके से जो चिंताएं हैं, शंकाएं हैं, उनको जो चाहिए वो चीजें मिल नहीं रही है और इसीलिए वो बहुत हद तक कंफर्टेबल नहीं है। और यही वजह है कि दिल्ली में भी उन्होंने बयान दिया और शपथ ग्रहण समारोह के बाद भी उन्होंने जो बयान दिया उसमें भी यही बातें झलकती है कि कहीं ना कहीं वो असहज हैं nitish kumar को लेकर के। वैसे उन्होंने क्लियर कर दिया कि nitish kumar आज की तारीख में भी पहले वाले ढर्रे पर काम करते रहे तो फिर वो उनकी नीतियों का विरोध करेंगे। पाठक जी।
धन्यवाद, धन्यवाद। फिर अगली खबर पर मुलाकात होगी। नमस्कार।